Hello everyone, welcome to NAMDEV ACADEMY. Friends, यहाँ पे देखो एक काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक हम आपके लिए लेके आए हैं और आज का जो हमारा टॉपिक है वो कुछ इस प्रकार का है कि 2020 तक जितने भी जगहों के नाम बदल के कुछ और रख दिया गया है उन्हीं के बारे में यहाँ पे डिस्कस करेंगे। और देखो ये जो टॉपिक है अपने आप में काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाने के पूरे पूरे चांस बनते हैं। तो गाइस वीडियो को स्टार्टिंग से लेके लास्ट तक देखिएगा ताकि आपका कोई भी क्वेश्चन मिस ना हो। बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं आज का सेशन और देखते हैं पहला क्वेश्चन। गाइस यहाँ देखिए सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है और आपसे पूछा गया है कि जो आरपीएफ है इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है, ये पूछा है। रेलवे ने आरपीएफ, आरपीएफ का देखो पहले नाम क्या था, रेलवे सुरक्षा बल, तो इसका नाम बदल करके क्या रखा गया है ये पूछा गया है। ऑप्शंस हम देख सकते हो भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा या फिर रेलवे सुरक्षा या फिर भारतीय रेलवे या फिर इनमें से कोई नहीं। फ्रेंड्स आरपीएफ की बात करें तो रेलवे सुरक्षा बल इसका नाम बदल कर कर दिया गया है भारतीय रेलवे सुरक्षा बल सेवा। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ पे देखो आरपीएफ की बात करें तो इसकी स्थापना कब हुई, तो फ्रेंड्स 27 जुलाई आपको याद रखना है कि 27 जुलाई 1872 को आरपीएफ की स्थापना हुई थी और इसका जो आदर्श वाक्य है वो है सेवा और निष्ठा, ये चीज भी इंपॉर्टेंट है। और फिर देखो इसका जो नाम बदल के नाम बदल करके भारतीय रेलवे सुरक्षा सेवा रखा गया, 31 दिसंबर 2019 को इसका नाम बदला गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रोहतांग सुरंग जो है इसका नाम बदल के क्या किया गया, तो जो रोहतांग सुरंग का नाम नया नाम क्या रखा गया ये पूछा है। रोहतांग सुरंग की बात करें तो इसका नाम बदल करके कर दिया है अटल सुरंग। गाइस आंसर होगा अटल सुरंग। अब यहाँ पे देखो रोहतांग सुरंग की बात करें तो जो रोहतांग सुरंग जो है इसका नाम बदला गया दिसंबर 2019 में, इसका नाम बदल करके अटल सुरंग कर दिया। और ये जो रोहतांग सुरंग जो है वो लेह है, यहाँ पे देखो लिख देती हूँ मैं, लेह प्लस मनाली, लेह और मनाली को ये कनेक्ट करती है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अब यहाँ पे देखो इसकी लंबाई आपको याद रखनी है कितनी है, 8.8 किलोमीटर, आठ की आठ पॉइंट आठ किलोमीटर जो रोहतांग सुरंग है इसकी लंबाई है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चेनानी नासरी सुरंग का नाम बदलकर क्या रखा गया। ऑप्शन है अटल सुरंग, श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल, महात्मा गांधी टनल, पंडित जवाहरलाल नेहरू सुरंग। तो देखो चेनानी नासरी सुरंग की बात करें तो इसका नाम बदल करके कर दिया गया श्यामा प्रसाद मुखर्जी टनल। तो फ्रेंड्स आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे हम बात करते हैं चेनानी नासरी सुरंग के बारे में, यहाँ पे बात करते हैं। देखो सबसे पहले तो ये बताओ ये कौन से हाईवे पे है फ्रेंड्स, ये नेशनल हाईवे नंबर 44, नेशनल हाईवे 44 पे है ये जो टनल है ये। और इसकी जो लेंथ की बात करें, लंबाई कितनी है फ्रेंड्स, तो 9.28, 9.28 किलोमीटर इसकी लंबाई है।
और ये जो सुरंग है ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। एक्चुअल में देखो ये क्या करती है कि जम्मू कश्मीर और श्रीनगर, जम्मू कश्मीर और श्रीनगर के बीच में 31 किलोमीटर की दूरी को ये कम कर देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नया रायपुर का नाम बदलकर क्या रखा गया? फ्रेंड्स काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होएगा। नया रायपुर अलग जगह है और रायपुर अलग जगह है। नया रायपुर जो है इसका नाम बदलकर रखा गया अटल नगर। आपका आंसर हो जाएगा अटल नगर। नेक्स्ट है कि इलाहाबाद शहर का नाम बदलकर क्या रखा गया? तो ये तो डेफिनेटली सभी को पता होगा कि जो इलाहाबाद है इसका नाम बदलकर कर दिया है प्रयागराज। आपका आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स प्रयागराज, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। अच्छा यहाँ पे देखो एक ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे अग्रवन। गाइस अग्रवन की बात करते हैं तो देखो हाल ही में किया क्या है कि जो उत्तर प्रदेश सरकार है ना उसने मतलब कि ऐसा निर्णय लिया है कि जो आगरा है, आगरा इसका नाम देखो यहाँ पे लिख देती हूँ फ्रेंड्स, आगरा का नाम बदल करके और अग्रवन रखने की योजना बनाई है किसने? उत्तर प्रदेश सरकार ने। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन है कि दिल्ली में जो प्रगति मैदान METRO स्टेशन है इसका नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? ऑप्शन है Supreme Court metro station, Atal metro station, Shastri Nagar metro station या फिर आनंद विहार METRO स्टेशन। देखो हुआ क्या है कि जो प्रगति मैदान METRO स्टेशन है दिल्ली में उसका नाम बदल करके किया गया है सुप्रीम कोर्ट METRO स्टेशन। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। अब ऐसा क्यों किया गया है? तो जो ये सुप्रीम कोर्ट है ये काफी नजदीक है इस METRO स्टेशन के, जो प्रगति मैदान इस जो METRO स्टेशन है इसके काफी नजदीक है सुप्रीम कोर्ट METRO स्टेशन, इसीलिए इसका नाम ये कर दिया है। नेक्स्ट देखिए, मुगलसराय रेलवे स्टेशन का नाम बदल करके क्या रखा गया है? बात हो रही है मुगलसराय रेलवे स्टेशन की। मुगलसराय की बात करें तो उत्तर प्रदेश में है ये रेलवे स्टेशन और इसका नाम बदल करके रखा है पंडित दीनदयाल उपाध्याय रेलवे स्टेशन। काफी इंपॉर्टेंट है, आपका आंसर होगा friends option B correct answer है इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट देखिएगा, नेक्स्ट यहाँ पे पूछा है कि कांडला बंदरगाह का नाम बदलकर क्या रखा गया है? ऑप्शन है मुंबई बंदरगाह, दीनदयाल बंदरगाह, गुजरात बंदरगाह या फिर पटेल बंदरगाह। सबसे पहले तो ये बताओ कि कांडला बंदरगाह कहाँ पे है? तो गाइस कांडला बंदरगाह की बात करें तो कहाँ पे है? गुजरात में है, ये आपको याद रखना है, गुजरात के कच्छ में। अब यहाँ पे इसका जो नाम बदल करके रखा है वो क्या रखा है? दीनदयाल बंदरगाह। आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। आपको याद रखना है कांडला बंदरगाह है जो है इसका नाम बदल करके कर दिया है दीनदयाल बंदरगाह। नेक्स्ट, नील द्वीप जो है इसका नाम बदल करके क्या रखा गया है? ऑप्शंस देखिए, शहीद द्वीप या फिर एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप या फिर गांधी द्वीप या फिर बोस द्वीप। गाइस आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए के साथ हम जा रहे हैं। अगर आपने चुना है ऑप्शन ए तो आपका एकदम राइट आंसर है।
शहीद द्वीप। अब देखो हुआ क्या है कि अंडमान निकोबार है जो है, इसमें तीन द्वीप ऐसे हैं जिनके नाम बदल दिए गए हैं। जैसे कि पहला तो क्या है, नील द्वीप, जिसका नाम बदल करके रखा है शहीद द्वीप, और इसके बाद दूसरा है हैवलॉक द्वीप, जिसका नाम बदल करके स्वराज द्वीप रखा है, और जो तीसरा है वो है रॉस द्वीप, जिसका नाम रखा है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। यहाँ पे आप देख सकते हो फ्रेंड्स, इन तीनों द्वीपों के नाम यहाँ पे लिए हैं और इनका नाम बदल करके क्या रखा है आप देख सकते हो। नील द्वीप का शहीद द्वीप और जो हैवलॉक द्वीप है इसका रखा है स्वराज द्वीप। इसी तरह से रॉस द्वीप का नाम बदल के रख दिया है नेताजी सुभाष चंद्र बोस द्वीप। तो I hope guys सारी चीजें क्लियर हो चुकी होगी। चाहो तो आप इनका स्क्रीन शॉट भी ले सकते हो क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है आपके सामने। आपसे पूछा जा रहा है कि व्हीलर द्वीप जो है इसका नया नाम बदल करके क्या रखा गया है। ऑप्शन है अटल द्वीप, एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप, गांधी द्वीप या फिर बोस द्वीप। फ्रेंड्स जो व्हीलर द्वीप जो है इसका नाम बदल करके रखा गया है एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट आपसे पूछा गया है कि जो अगरतला एयरपोर्ट है इसका नाम बदल करके क्या कर दिया है। गाइस बात हो रही है अगरतला हवाई अड्डे की बात हो रही है कि इसका नाम बदल करके क्या रख दिया है। तो अगरतला जो एयरपोर्ट है इसका नाम बदल करके रखा है महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर हवाई अड्डा। तो आपका आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन ए के साथ हम जाएंगे। अगरतला एयरपोर्ट का नाम बदल करके रखा है महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर हवाई अड्डा। अगरतला एयरपोर्ट की बात करें तो फ्रेंड्स कहाँ पे है? त्रिपुरा में है। नेक्स्ट गोरखपुर हवाई अड्डे की बात हो रही है, इसका नाम बदल करके क्या रखा है? ऑप्शंस है नेताजी सुभाष चंद्र बोस हवाई अड्डा या फिर महायोगी गोरखनाथ हवाई अड्डा या फिर वीर सावरकर हवाई अड्डा या फिर अटल हवाई अड्डा। फ्रेंड्स बात करते हैं हम गोरखपुर हवाई अड्डे की, तो ये कहाँ पे है? गोरखपुर हवाई अड्डा है उत्तर प्रदेश में और इसका नाम बदल करके रखा है महायोगी गोरखनाथ हवाई अड्डा। तो फ्रेंड्स आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट देखिए, झारसुगुड़ा हवाई अड्डे का नाम बदल करके क्या रखा गया है? ऑप्शन है महाराजा वीर विक्रम माणिक्य किशोर हवाई अड्डा या फिर महायोगी गोरखनाथ हवाई अड्डा या फिर वीर सुरेंद्र साय हवाई अड्डा या फिर वीर सावरकर हवाई अड्डा। फ्रेंड्स देखो देखो फ्रेंड्स गाइस ध्यान दीजिएगा, आपको क्या याद रखना है। पहले तो आपको ये पता होना चाहिए फ्रेंड्स कि झारसुगुड़ा जो है ये कहाँ पे है, तो ये है उड़ीसा में है झारसुगुड़ा। अब जो ये झारसुगुड़ा हवाई अड्डा जो है इसका नाम बदल करके रखा है वीर सुरेंद्र साई हवाई अड्डा। तो I hope friends आपका आंसर क्लियर हो चुका होगा। हमारा आंसर है ऑप्शन सी। नेक्स्ट देखिए, स्वच्छ भारत अभियान, इसका नाम बदल करके क्या रखा गया है? यहाँ से दो क्वेश्चन तैयार होंगे आपके जो कि एग्जाम में अक्सर पूछ लिए जाते हैं। सबसे पहले तो बताओ स्वच्छ भारत अभियान, इसका नाम बदल करके क्या रख दिया है?
ऑप्शन है बदलता भारत, प्रकाश भारत, सुंदर भारत या फिर स्वच्छ भारत। तो देखिए स्वच्छ भारत अभियान की बात करें तो इसका नाम बदल करके रखा है सुंदर भारत। आपका आंसर होगा ऑप्शन सी। अब यहाँ से एक क्वेश्चन कई बार पूछा जा चुका है कि जो स्वच्छ भारत अभियान है इसको कब शुरू किया गया था, तो उस केस में आपको याद रखना है कि 2 अक्टूबर 2014 में नरेंद्र मोदी जी हैं, इनके द्वारा इसको शुरू किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान जो है इसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया? तो देखो ऑप्शंस आपके सामने हैं, बदलाव, लक्ष्मी, सुकन्या या फिर उज्जवल। तो फ्रेंड्स बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान जो है इसका नाम बदलकर रखा है बदलाव। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब यहाँ पे इसकी फुल फॉर्म आपको याद रखनी है। देखो क्या है इसकी फुल फॉर्म फ्रेंड्स, इसकी फुल फॉर्म है बेटी आपकी, देखो बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी। क्या है? बेटी आपकी धन लक्ष्मी और विजय लक्ष्मी, ये इसकी फुल फॉर्म है। और यहाँ पे बात करें इस योजना की, जो बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ जो अभियान है इसको शुरू किया गया था 22 जनवरी। देखो यहाँ पे मैं डेट भी लिख देती हूँ ताकि आप कंफ्यूज बिल्कुल ना हो। 22 जनवरी 2015 को इसको शुरू किया गया था। नेक्स्ट देखिए, हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखा गया है? सबसे पहले तो एक चीज बताओ मुझे कि जो हबीबगंज रेलवे स्टेशन है ये कहाँ पे है फ्रेंड्स? गाइस बात करते हैं हबीबगंज रेलवे स्टेशन की, तो ये है मध्य प्रदेश में है, भोपाल मध्य प्रदेश में ही है हबीबगंज रेलवे स्टेशन, जिसका नाम बदल करके रख दिया गया है Atal Bihari Vajpayee railway station. Answer हो जाएगा ऑप्शन सी। अगर पूछा जाए अटल बिहारी वाजपेयी रेलवे स्टेशन जो है ये किसका नाम रखा गया है, तो ये रखा गया है हबीबगंज रेलवे स्टेशन का। नेक्स्ट देखिए, बोगीबिल पुल इस जो है इसका नाम बदल करके क्या रखा है? किसकी बात हो रही है? बोगीबिल पुल की बात हो रही है। तो जो बोगीबिल है, इस जो बोगीबिल पुल जो है इसका नाम बदल करके रखा है अटल सेतु। आपका जो आंसर होगा ऑप्शन बी एकदम करेक्ट आंसर है। सबसे पहले तो बताओ बोगीबिल पुल जो है ये कहाँ पे है फ्रेंड्स? तो इसकी बात करें तो ये है असम में है, आपको याद रखना है असम। असम की बात करते हैं तो थोड़ा सा इसके बारे में बात करते हैं। इसका जो इसका एक लोक नृत्य है बिहू, ये बहुत बार पूछा जाता है और इसका शास्त्रीय नृत्य भी है सात्रिया, वो भी काफ़ी बार पूछा जाता है। और Manas national park, Kaziranga national park, ये यहाँ से यहाँ पे के राष्ट्रीय उद्यान है जो अक्सर पूछ लिए जाते हैं। दूसरी चीज़ हम बात करते हैं बोगीबिल पुल जो है इसकी लंबाई कितनी है? तो फ्रेंड्स इसकी लंबाई है चार point four point nine four kilometre, चार पॉइंट नौ चार किलोमीटर इसकी लंबाई है। और इसमें देखो दो तो रेलवे, दो तो मतलब कि जो रेलवे पटरियां और तीन रोड ये कनेक्टेड हैं, ये भी आपको याद रखना है फ्रेंड्स। चलो देखिए नेक्स्ट, अच्छा, एक और चीज आप यहाँ से याद रख सकते हो कि जो बोगी पुल पुल है ये किस नदी को पार करता है? ब्रह्मपुत्र नदी को पार करता है। नेक्स्ट है इकाना अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम, इसका नया नाम बताना है फ्रेंड्स। तो इकाना हवाई अड्डा जो है इसका नया नाम रखा गया है फ्रेंड्स अटल बिहारी वाजपेयी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। लखनऊ में ये भी याद रखना है ये। नेक्स्ट है फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम क्या रखा गया है? काफी इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, ये दिल्ली में है और जो फिरोज शाह कोटला स्टेडियम है इसका नाम बदल करके रखा है अरुण जेटली स्टेडियम। तो आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। और सितंबर 2019 में इसको चेंज करके इसका नाम रख दिया गया अरुण जेटली स्टेडियम। अब फिरोज शाह कोटला स्टेडियम की बात करें तो इसकी स्थापना हुई 1883 में। तो देखिए यहाँ पे जितने थे इंपॉर्टेंट, एक और चीज आपको याद रखना है फ्रेंड्स, आगरा। आगरा के बारे में आपको याद रखना है, जो उत्तर प्रदेश सरकार है इसने निर्णय लिया कि आगरा का नाम बदल करके बदल कर ये रखेंगे अग्रवन। क्या है? अग्रवन नया नाम रखने का निर्णय लिया है। तो आज की वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और वीडियो जो बगल में बेल आइकॉन है उस पर क्लिक कर ले ताकि जो भी नोटिफिकेशन हम डालें वो आपको ईजिली मिल सके। Thank you for watching this video.